Hello and welcome to my channel. आज हम Capricorns के लिए देखेंगे कि उनकी love लाइफ December के मंथ में कैसे रहने वाली है। तो देखते हैं आप लोगों के लिए क्या कार्ड्स आए हैं। Nine of Pentacles, Ace of Pentacles, the Fool और प्रिविलेज लेडी। ओके, बहुत ही अच्छे कार्ड्स आए हैं आप लोगों के लिए। फर्स्ट अगर जो सिंगल्स हैं उनके लिए बात कर लेते हैं, तो अगर आप बॉय हैं और गर्ल के लिए देख रहे हैं तो इस तरह की गर्ल आ सकती हैं जो काफ़ी ब्यूटीफुल है और प्रिविलेज लेडी की क्वालिटीज़ वाली है, यानी काफ़ी रोमांटिक है और फन लविंग है, यंग है, एनर्जेटिक है और उनका ड्रेसिंग सेंस काफ़ी अच्छा है जैसा आप देख ही रहे हैं। और फाइनेंशियली भी वो काफ़ी हार्ड वर्कर है और उसी चीज़ से उन्होंने काफ़ी कुछ गेन किया है। अच्छी जॉब में भी हो सकती हैं और अगर स्टडीज़ में इन्वॉल्व हैं तो वहाँ भी उनका काफ़ी अच्छा है। स्टडीज़ में भी वो काफ़ी अच्छी हैं और वेल एजुकेटेड भी हो सकती हैं और काफ़ी अच्छी फैमिली से भी बिलोंग करती हैं। ये ऐसा भी लग रहा है कि वो काफ़ी उन्होंने काफ़ी कम एज में ही काफ़ी कुछ गेन किया है। एज ऑफ पेंटिकल्स आप लोगों का अगर इस तरह की पर्सन आपको अप्रोच करती हैं तो ये आपके साथ अगर जैसे अनमेरिड हैं तो उन लोगों के लिए ये है कि ये पर्सन आपको financial सिक्योरिटी के लिए भी आपका कमिटमेंट अगर होता है तो आप लोग एक दूसरे को फाइनेंस भी काफ़ी फाइनेंशियली भी आप एक दूसरे के साथ शेयर करने वाले हैं अगर आप लोगों का मैरिज तक जाता है, क्योंकि वो खुद भी काफ़ी अच्छे पोजीशन पे हैं और वो इस चीज़ को शेयर भी करेंगी। और ये गुड लक भी आपके लिए हो सकता है कि वो गुड लक लेके आए हैं आपके लिए, क्योंकि एस ऑफ पेंटाकल्स हर सेक्टर में आपकी ग्रोथ बताता है। तो आप इस तरीके से भी उन्हें जान सकते हैं, चाहे गर्ल्स हो या बॉयज़ हो, कि आपको जो पर्सन अप्रोच करते हैं December के मंथ में वो चाहे गर्ल हैं तो वो बहुत ब्यूटीफुल होंगी और बॉय हैं तो वो काफ़ी हैंडसम हो सकते हैं, यंग हैं, एनर्जेटिक हैं और फन लविंग है। दोनों ही गर्ल्स या बॉयज़ दोनों के लिए है कि काफ़ी फन लविंग पर्सन है और जहाँ वो अपने वर्क में काफ़ी डेडिकेटेड हैं वहीं वो लाइफ को काफ़ी लाइट हार्टेड लेते हैं, चाहे गर्ल्स हैं या बॉयज़ हैं, जो सिंगल्स हैं और मैरिज प्रपोजल के लिए देख रहे हैं या वैसे भी अगर रिलेशनशिप के लिए देखें तो इस तरह के पर्सन उन्हें अप्रोच कर सकते हैं जो काफ़ी ज़िंदगी को पूरे तरीके से जीते हैं, इस तरह की पर्सन है। और उन्हें आप कह सकते हैं कि काफ़ी हंसी मजाक करने वाले और इसी तरह से अपना टाइम बिताने वाले पर्सन है। वो बोरिंग पर्सन बिल्कुल भी नहीं है, चाहे वो गर्ल हैं या बॉय हैं। और उन्हें एडवेंचर्स करना काफ़ी पसंद हो सकता है, वो इस तरह के स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट रखने वाले हो सकते हैं। तो आप इस तरह से उन्हें पहचान सकते हैं। और अगर पर्सनैलिटी की देखें तो काफ़ी गुड लुकिंग है, चाहे गर्ल है या बॉय है। और जहां आप देख ही रहे हैं एंजल ब्लेसिंग, तो वो ब्लेस्ड हैं। फ्रेंड्स के बीच में काफ़ी पॉपुलर पर्सन हो सकते हैं, गर्ल या बॉय दोनों। और जहां उनके कुछ इस तरह के पर्सन हैं वो कि अपने फ्रेंड्स के लिए भी काफ़ी कुछ करते हैं, फैमिली के लिए भी बहुत कुछ करते हैं और शायद इसी वजह से वो एंजल से गाइडेड भी हैं। और उनका मन काफ़ी साफ़ है, जिसे कहा जाए अगर तो काफ़ी साफ़ दिल के पर्सन हैं और उन्हें बातें छुपाना नहीं आता और एक्सट्रोवर्ट हो सकते हैं और अपनी बात साफ साफ कहने वाले लोगों में से हैं और अपने इमोशंस को ज़्यादा दिन तक होल्ड करके रखने वालों में से ये बिल्कुल नहीं है। ये बहुत आसानी से अपनी बात कहने वालों में से हैं और इस चीज़ का कॉन्फिडेंस इनमें है भी और सोशली भी इन्हें काफ़ी रिस्पेक्ट है और इन्हें काफ़ी अच्छा इंसान माना जाता है, जिसे कहा जाए कि अगर सोशल सिस्टम में देखा जाए, चाहे इनकी फ्रेंड्स हो या फैमिलीज़ हो, फैमिली में मेंबर्स हों, वो सभी इनको काफ़ी इनके साथ काफ़ी अटैचमेंट रखते हैं लोग। इस तरह के पर्सन आपको मिल सकते हैं December के मंथ में, चाहे वो मैरिज प्रपोजल के रिगार्डिंग आप देख रहे हैं या आप वैसे भी अगर रिलेशनशिप में देखें। और जहाँ ये इस तरह के पर्सन हैं और लाइट हार्टेड हैं, इनोसेंट पर्सन हैं, काफ़ी मासूम इंसान हैं और हो सकता है इन्हें थोड़ा जल्दी किसी बात का बुरा लग जाता हो या इमोशनली कोई इन्हें कुछ इस तरह की अगर एक थोड़ा इनकी पर्सनैलिटी का एक ये भी हो सकता है कि ये आसानी से हर्ट भी हो जाते हैं अगर इन्हें कुछ इस तरह की बातें कही जाए, या क्योंकि ये काफ़ी दूसरों के लिए करने वालों में से हैं और काफ़ी रिलेशनशिप निभाने वालों लोगों में से हैं और इनका फ्रेंड सर्कल काफ़ी बड़ा हो सकता है। और ये पर्सन ऐसे हैं कि ये चैलेंजेस से घबराते नहीं हैं और एडवेंचर्स इनको इतने पसंद हैं कि ये अपने जिस वर्क एरिया से रिलेट करते हैं, चाहे वो स्टडीज़ हो या वर्क एरिया कोई भी हो सकता है, चाहे इनकी जॉब हो और बिजनेस भी अगर ये करते हैं तो उसमें ये काफ़ी डेडिकेटेड हैं, पर ये लाइफ को इजी तरीके से लेते हैं और हार्डशिप में भी अगर कहें तो ये अपना बैलेंस नहीं खोते हैं और काफ़ी कूल माइंडेड हैं। इन्हें गुस्सा बहुत कम आता होगा। अगर इस तरह के पर्सन आपको मिलते हैं December में, इस तरह के पर्सन आपको अप्रोच कर सकते हैं जिनको ज़्यादा एंगर इश्यूज वगैरह नहीं है। इन्हें इस तरह के पर्सन आपको मिल सकते हैं जो लोगों को कंट्रोल करने वाले लोगों में से बिल्कुल नहीं है। इन्हें खुद भी फ्रीडम पसंद है और दूसरों को भी ये काफ़ी फ्रीडम देते हैं और ये आप लोगों के लिए लक भी काफ़ी लेके आएंगे। एस ऑफ पेंटिकल्स ये भी दिखा रहा है कि आप लोगों का अगर कमिटमेंट होता है या आपका रिश्ता आगे बढ़ता है तो ये पर्सन आपके लिए गुड लक चार्म भी हो सकते हैं और आप ऐसा महसूस करेंगे कि आपके जितने भी इश्यूज थे फाइनेंशियली या इमोशनली आप उनमें काफ़ी अच्छा महसूस करेंगे, क्योंकि आप लोगों का रिश्ता गाइडेड भी है। एंजल ब्लेसिंग दिख ही रहे हैं, एंजल हैं आप लोगों के साथ, तो ये भी पॉसिबल है। और अगर आप ऑलरेडी इन्हें जानते हैं तो ये हो सकता है आपके साथ आगे रिलेशनशिप लेके जाएं, ऐसा भी पॉसिबल है, क्योंकि ये कार्ड काफ़ी ग्रोथ को दिखाता है। और ये यहाँ love लाइफ के रिगार्डिंग देखें तो ग्रोथ इन the sense आपका रिलेशनशिप जिस भी स्टेज पे है उससे नेक्स्ट लेवल तक जाएगा, इस तरह की पॉसिबिलिटीज़ है। और आप लोग साथ में मिलके अगर कोई काम करते हैं तो उसमें भी आपकी financial ग्रोथ होगी। या आप अगर मैरिज के रिगार्डिंग देखें तो ये कमिटमेंट आपको financial सिक्योरिटी भी देगा और आपके पार्टनर फाइनेंसेस भी काफ़ी शेयर करने वाले हैं आपके साथ, और वो खुद भी बहुत स्टेबल होंगे। और यही सिंगल्स के लिए तो यहाँ ये है ही, और जो ऑलरेडी कमिटमेंट में है उन लोगों के लिए ये है कि आपकी पर्सन हो सकता है इस बार आपके साथ ट्रैवल करें, या कुछ कहीं बाहर ऐसा भी हो सकता है कि किसी बाहर प्लेस पे आपके साथ आपको विजिट के लिए लेके जाएं, या आप काफ़ी फन लविंग मोमेंट्स एंजॉय करेंगे, या एडवेंचर स्पोर्ट्स, इस तरह की एक्टिविटीज़ आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं। और एक दूसरे के साथ आपका रिलेशनशिप काफ़ी अच्छा रहने वाला है। लाइट हार्टेड एनर्जी में रहेंगे आपके पर्सन और उनकी financial ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी रहेगी और वो आपके साथ इसे शेयर भी करेंगे। तो जो कमिटमेंट में हैं या मैरिड कपल्स हैं उन लोगों के लिए भी काफ़ी अच्छा रहेगा। और जो सिंगल हैं या मैरिड हैं उन लोगों के लिए 12 नंबर इस बार काफ़ी मायने रखेगा December के मंथ में। ये वो नंबर हो सकता है, ये उनकी डेट ऑफ बर्थ भी हो सकती है जो अनमेरिड हैं और मैरिज प्रपोजल के लिए देख रहे हैं। तो आपको ऐसे पर्सन अप्रोच कर सकते हैं जिनका मूलांक 1 + 2 3 नंबर का हो, तो 3 उनका मूलांक भी हो सकता है, या 12 नंबर जैसा है तो ये वो डेट हो सकती है जब आप लोग इनसे मिलें, या किसी ना किसी रूप में वो आप लोगों के लिए ये नंबर मायने रखेगा December के मंथ में। और जो मैरिड हैं उन लोगों के लिए भी हो सकता है कि ये डेट काफ़ी आप लोगों के लिए मायने रखेगी और आप लोग साथ में काफ़ी अच्छा financial गेन करेंगे। हो सकता है कुछ लोगों की फैमिली भी आगे बढ़े और इस तरह की पॉसिबिलिटीज़ भी है जो मैरिड कपल्स हैं। और जो हार्डवर्क आपने किया है, यानी यहाँ नाइन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड ये दिखा रहा है कि जैसे हम यहाँ love लाइफ के रिगार्डिंग इसे देख रहे हैं तो आपने जितना भी अपने रिलेशनशिप में गिविंग नेचर रखा है उस चीज़ को इस बार पहचाना जाएगा। December के मंथ में आपके पार्टनर जानेंगे कि आपने उनके लिए काफ़ी कुछ किया है या उनकी फैमिली के लिए काफ़ी कुछ किया है, तो उस चीज़ को वो जानेंगे और आपको इस इसके लिए अप्रिशिएट भी किया जाएगा। यहाँ रिलेशनशिप के रिगार्डिंग आया है नाइन ऑफ पेंटिकल्स, तो ये कि आपने जितना भी अपने रिलेशनशिप में टाइम दिया है और आपने काफ़ी समझने की कोशिश की है अपने पार्टनर को, तो इस चीज़ को आपके पार्टनर इस बार अप्रिशिएट भी करेंगे और आप लोगों का रिश्ता काफ़ी स्मूथनेस के साथ आगे बढ़ेगा। यहाँ कोई ऐसी ऑब्स्टिकल नहीं आई है। और अगर जिन लोगों के साथ ऐसी कोई प्रॉब्लम थी कि कम्युनिकेशन नहीं हो पा रहा था या लॉन्ग डिस्टेंस पे थे या किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम थी आप लोगों के बीच में, स्पेशली फाइनेंसेस से रिलेटेड कोई दिक्कत थी या कैसा भी कोई प्रॉब्लम रहा हो थर्ड पार्टी सिचुएशन, तो इस बार वो दूर होने के काफ़ी चांसेस हैं, क्योंकि एंजल्स आपको ब्लेस करने के लिए है और आपको उनसे सिर्फ प्रे करना है आपके रिलीजन के अकॉर्डिंग या आपके स्पिरिचुअल बिलीफ जो भी आप फॉलो करते हैं उनके अकॉर्डिंग आप उनसे कहिए कि आपकी प्रॉब्लम्स दूर करें। तो इस बार आपकी जो प्रेयर्स हैं वो काफ़ी सुनी जा रही हैं और यहाँ ये कार्ड इस चीज़ को भी दिखा रहा है कि आपकी प्रेयर्स इस बार आंसर होगी और अगर कोई ऑब्स्टिकल है तो वो काफ़ी हद तक दूर होने के चांसेस हैं और आप लोगों का रिश्ता काफ़ी स्मूथनेस के साथ आगे जाएगा और कोई दिक्कत नहीं होगी। और अगर है कोई प्रॉब्लम आपकी तो एज ऑफ पेंटिकल्स ये दिखा रहा है कि उस परेशानी से आप काफ़ी दूर चले जाएंगे और आप लोगों का रिश्ता फिर से काफ़ी अच्छा चलेगा। कम्युनिकेशन ब्रेक अगर हुआ है तो हो सकता है आपके पार्टनर आगे होके आपसे कोई इस तरह की फ़ोन पे या टेक्स्ट मैसेज करे या आपको कांटेक्ट करने की कोशिश करेंगे, तो आपका रिश्ता काफ़ी ग्रो करने वाला है और वो काफ़ी फाइनेंसेस भी अच्छा गेन करेंगे और इसी वजह से वो काफ़ी सिक्योर फील करेंगे और ये चीज़ उन्हें काफ़ी स्टेबिलिटी देगी और इसी चीज़ का असर आप लोगों के रिश्ते पे भी इस बार काफ़ी अच्छा दिखने को मिल रहा है। वहीं आप लोग काफ़ी एक दूसरे के साथ इमोशंस भी शेयर करने वाले हैं और जो शादी का सोच रहे हैं उन लोगों के लिए भी काफ़ी अच्छा मंथ हो सकता है। आप कमिटमेंट में आ सकते हैं और हो सकता है कि कुछ तो काफ़ी टाइम से अगर वेट कर रहे थे तो उन्हें इस मंथ में कोई अच्छा मैरिज प्रपोजल भी मिल सकता है। गर्ल्स एंड बॉयज़ दोनों के लिए है ये। तो ये December का मंथ आपको काफ़ी कुछ अच्छा देने वाला है। हर सेक्टर में आपकी ग्रोथ होगी, इवन love लाइफ में भी आपका अच्छा रहेगा रिलेशनशिप और आपके पार्टनर के साथ, और जो अनमैरिड हैं वो मैरिज प्रपोजल भी अच्छे उनको मिल सकते हैं और हर सेक्टर में आप ग्रो करेंगे क्योंकि ये दोनों कार्ड्स काफ़ी अच्छे आए हैं। बस आपको ये है कि आप ये कर सकते हैं कि आपकी प्रेयर्स को जैसे सुना जाएगा तो आप अपनी स्पिरिचुअलिटी से आप कनेक्टेड रहिए तो आपके लिए और भी अच्छा रहेगा December का मंथ। तो यही रीडिंग थी आप लोगों के लिए। अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करती है तो प्लीज़ मेरा channel like, share and subscribe ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video.